असलाम लेकुम गाइज इस इस में इबराहिम रियास वेलकम बैक तुनमोने आज हम एक्सपीजी के एक लेप्टोप को रिव्यू करेंगे एक्सपीजी बेसिकले एक कंपैज़ी के एक कंपनी है जो 2001 में इस्टैबलिश हुई थी और ये मॉडल निकला है 2021 में तो इंटल एक कंपनी है जो लेप्टोप के प्रोसेस को गर्राग बनाती है XPG ने इंटल के साथ क्लाबरेशन करके यह वाला मॉडल निकाल ले है इस मॉडल का नेम है XPG Xenia XE मैं नीचे इसके स्पैलिंग वगारा लिख देता हूँ अगर लैप्टोप के लुक्स और डिजाइन की बात करें लैप्टोप के बिलकुल टॉप पे XPG की ब्रैंडिंग है लैप्टोप के लैफ्ट और राइट दूनों साइड पे इसकी पौर्ड से है जिसको हम आगए जार जाकर डिकस करेंगे लैप्टोप की बौटम में एर इंटेक शिस्टम है और laptop के back side पे dual exhaust system है तो मैं जल्दी से इसकी basic specifications बता देता हूँ यह Intel Core i7-11 generation इसका processor है इसमें built-in 16GB RAM है with LPDDR4 जिसकी frequency है 4200 MHz अगर इस laptop के storage की बात करें तो इसमें built-in 1TB NVMe SSD है laptop की right side पे आपको एक lock report मिलेगी जिसके बारे मैंने आपको Dell G3 में भी बताया था कि इसको आप as a wire lock यूज़ कर सकते हो mostly यह feature बाहर की countries में यूज़ किया जता है इसके साथ आपको एक thunderbolt type C port मिलेगी जिसको आप as a charging purpose यूज़ कर सकते हो इसके साथ आपको USB 3.2 port मिलेगी और इसके साथ ही आपको एक headphone jack मिलेगा laptop की left side पे भी आपको एक thunderbolt type C port मिलेगी और इसके साथ एक HDMI port और इसके साथ आपको एक USB 3.2 port मिलेगी अगर इसके डिस्प्ले की बात करें तो इसमें standard 1080p डिस्प्ले है जिसमें एक plus feature यह है कि यह IPS डिस्प्ले है विद टच सक्रीम 400 nits इसकी brightness है and it is very useful in daytime usage इसमें dual infrared camera है with Windows Hello Windows Hello का मतलब यह है कि यह face unlock के साथ compatible है और इसमें मज़े का feature यह है कि यह camera pressure aware है जिसका मतलब यह है कि यह within one second sleep से awake हो जाएगा यह देखने में काफ़ slim और sleek है with its aluminum body इसका display arm laptop की निस्पत काफ़ durable है with Corning Gorilla Glass 5 and it can also move up to 180 degree It also comes with Wi-Fi 6 and Bluetooth 5.1 version Wi-Fi 6 का मतलब यह है कि इसकी wider transmission range है जिससे यह होगा कि आप data send or receive कर सकते है with its wider range और Bluetooth 5.1 से यह होगा कि यह अपने Bluetooth signals को किसी physical location के साथ pinpoint कर लेता है जिससे connectivity में काफ़ी असानी होती है 2021 में इसमें Windows 10 की sport आती थी लेकिन अगर आप इसको buy करें तो इसमें Windows 11 built-in आती है इसमें Amazon Alexa की sport भी आती है Amazon Alexa same like Google Assistant की तरह है जिससे यह होगा कि आप अपने mobile को या अपने laptop को voice commands दे सकते हैं इसको box pack देने से आपको unlimited xbox का pass एक महिने के लिए मिलता है इतना premium होने के बावजूद भी इसका wear तकरीबन 1.65 kg है जो के इसके मुकाबले में जो laptops हैं उनसे काफी lightweight है झाल है झाल है झाल